दोस्तों, आमतौर पे सेलिब्रिटीज के घर पे सिक्योरिटी की टीम्स तैनात रहती हैं, लेकिन ये एक ऐसा शख्स था जिसके घर पे सिक्योरिटी कम और डॉक्टरों की टीम ज्यादा रहती थी। ये शख्स जब भी खाना खाने बैठता था तो उससे पहले खाना चेक करवाता था, यहाँ तक कि पानी पीने से पहले पानी की टेस्टिंग करवाता था। ये एक ऐसा शख्स है जिसके घर पे एसी की जगह ऑक्सीजन के चैम्बर बने हुए थे। इस शख्स के कदमों की आहट सुनकर पूरी दुनिया झूम उठती थी। वेल तो दोस्तों, आपको बता दें कि हम बात कर रहे हैं Michael Jackson की। Michael Jackson को हर कोई जानता है, इनके डांस की कॉपी आज भी लोग करते हैं। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर इस शख्स के साथ ऐसा क्या हुआ कि ये इतनी बुलंदियों पे पहुंचने के बाद दुनिया छोड़कर चला गया। आज की इस वीडियो में हम Michael Jackson की जिंदगी और मौत को बहुत करीब से समझेंगे। दोस्तों, कहा जाता है कि Michael Jackson हमेशा अपने हाथों में दास्ताने पहनते थे। बिना दास्ताने पहने ये किसी से भी हाथ नहीं मिलाते थे। ये सवाल आपके दिमाग में भी आया होगा कि आखिर ये ऐसा क्यों करते थे, क्यों Michael Jackson किसी को भी नहीं छूना चाहते थे। आपने Michael Jackson के सर पे टोपी देखी होगी, लेकिन आपको जान के हैरानी होगी कि ये इस टोपी को फैशन के लिए नहीं बल्कि अपने चेहरे को छिपाने के लिए पहनते थे। जी हाँ दोस्तों, इन्हें अपने चेहरे से नफरत थी। यही वजह है कि इनके घर में एक भी शीशा नहीं था। उन्होंने अपने घर में मौजूद हर एक शीशे को तोड़ दिया था। यहाँ तक कि ये भी कहा जाता है कि Michael Jackson जब भी शीशे को देखते थे तो अपना चेहरा देखकर रोने लगते थे। वो Michael Jackson जिसके चेहरे को देखकर लड़कियां झूमने लगती थी, उसे खुद अपने चेहरे से घिन आती थी। केवल इनके डांस को ही नहीं बल्कि इनके हेयर स्टाइल को भी लोग फॉलो करते थे। लेकिन न जाने ये Michael Jackson कहाँ खो गया, आखिर इनके साथ क्या हुआ होगा। क्या सच में केवल 50 साल की उम्र में ही इनकी मौत हो गई? अगर ऐसा है तो फिर क्यों कहा जाता है कि Michael Jackson आज भी जिंदा हैं और आज भी ये दुनिया से छिपकर गुमनामी की जिंदगी जी रहे हैं। लेकिन यहाँ सोचने वाली बात यह है कि जिस शख्स को बच्चा बच्चा जानता था, आखिर वो दुनिया के किस कोने में छिप सकता है। इनके बारे में कहा जाता है कि ये एक दिन में 12 से ज्यादा इंजेक्शन अपने शरीर पे लगवाते थे, क्योंकि उन्हें डर लगता था कि उन्हें इन्फेक्शन ना हो जाए। आज भी जो लोग Michael Jackson की कॉपी करते हैं वो टोपी जरूर पहनते हैं। इसका सीधा सा मतलब है कि Michael Jackson एक ब्रांड बन चुके थे। जब तक ये जिंदा थे तो इनका सड़कों पर निकलना भी बहुत मुश्किल था, क्योंकि जब भी ये सड़कों पर निकलते थे तो इन्हें देखकर लोग पागल हो जाया करते थे। यही वजह थी कि ये पब्लिक प्लेस पे बहुत कम ही दिखाई देते थे, लेकिन जब भी ये पब्लिक प्लेस पे निकलते थे तो टोपी से अपना चेहरा छिपा लिया करते थे। साथ ही इनके बाल भी इनके चेहरे को कवर कर रहे होते थे। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर Michael Jackson ऐसा क्यों करते थे। इसका बिल्कुल सीधा सा मतलब है कि इन्हें अपना चेहरा पसंद नहीं था। ऐसा हम नहीं बल्कि कई सारे जानकार बताते हैं कि इन्हें अपना चेहरा बहुत बुरा लगता था। उनके अंदर ये भावना थी कि वो दुनिया के सबसे बदसूरत इंसान हैं। इसकी शुरुआत तभी से हो गई जब ये बहुत छोटे थे। दरअसल जैसे जैसे Michael Jackson बड़े हो रहे थे उनका नाम फेमस हो रहा था, लेकिन बढ़ती उम्र के साथ इनके चेहरे पर पिंपल्स निकलने लगे। यही वजह थी कि उनके पिता अक्सर उन्हें टोकते थे और कहते थे कि तुम्हारा चेहरा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा, उनकी नाक काफी टेढ़ी है। बस इसी बात ने Michael Jackson के दिमाग में घर कर लिया, जिसके बाद Michael Jackson के दिमाग में केवल एक ही चीज आती थी कि उनकी शक्ल अच्छी नहीं है, जिसके बाद इन्होंने अपना चेहरा छिपाना शुरू कर दिया। इसके अलावा वो लोगों से भी बहुत कम बात किया करते थे।
दोस्तों, इनकी ये कहानी हर एक माँ बाप के लिए सीख है कि अपने बच्चों को हमेशा कॉन्फिडेंट देना चाहिए और कभी भी उनका मोरल डाउन नहीं करना चाहिए। ऐसा ही कुछ हुआ था एल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ भी। पूरी दुनिया इन्हें पागल समझती थी। हर किसी को लगता था कि ये जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएंगे, लेकिन केवल इनकी माँ थी जो इन्हें समझती थी और इनकी माँ का कहना था कि तुम बहुत होशियार हो और जिंदगी में कुछ न कुछ बड़ा जरूर करोगे। यही वजह है कि आगे चल के आइंस्टाइन ने कुछ ऐसा किया जिसके बाद वो इतिहास में अमर हो गए और हर कोई इन्हें जानने लगा। जब भी Michael Jackson घर से बाहर निकलते थे तो टोपी पहनकर निकलते थे, अपने सर और अपने माथे को टोपी से ढक लिया करते थे, अपनी आंखों पे चश्मा लगाते थे, साथ ही अपने बड़े बड़े बालों से भी अपने चेहरे को छिपा लिया करते थे। इस तरह से Michael Jackson का चेहरा पूरी तरह से कवर हो गया। वो खुद को इस कंडीशन में काफी अच्छा फील करते थे। हालांकि धीरे धीरे लोग उनके इस स्टाइल को पसंद करने लगे और उनका ये स्टाइल उनकी पहचान और फैशन बन गया। इनके पास बहुत पैसे थे, इसीलिए इन्होंने अपने चेहरे की सर्जरी भी करवाई थी। यहाँ तक कि इन्होंने अपने शरीर के चमड़े का रंग भी बदल लिया और ये ब्लैक से व्हाइट हो गए। अब हम आपको जो बताने जा रहे हैं उसे सुनकर आपको यकीन नहीं होगा। ये बात तो हर कोई जानता है कि एक ना एक दिन हर किसी को मरना है, लेकिन Michael Jackson कभी भी मरना नहीं चाहते थे। यही वजह है कि इनके घर में डॉक्टरों की टीम हमेशा रहती थी। ये जहाँ भी जाते थे तो इनके साथ डॉक्टर्स की टीम जाती थी। सुबह होते ही डॉक्टरों की ये टीम उनका चेकअप करती थी। अगर डॉक्टर्स को थोड़ी सी भी गड़बड़ लगती थी तो वो तुरंत इनका इलाज करते थे। यहाँ तक कि Michael Jackson जो कुछ भी खाते थे उसका हिसाब रखा जाता था। हमारे कहने का मतलब यह है कि Michael Jackson के खाने में कितने बूंद तेल है उसका भी हिसाब रखा जाता था, ताकि वो कहीं ज्यादा ऑयली खाना ना खा ले। जब Michael Jackson को ये पता चला कि ऑक्सीजन चैम्बर में रहने की वजह से इंसान की उम्र बढ़ सकती है, तो इन्होंने भी अपने लिए एक चैम्बर बनवा लिया और हर रोज वो इसी के अंदर सोते थे। लेकिन वो कहते हैं ना कि मौत एक दिन आनी ही है, चाहे आप कुछ भी कर ले। इसीलिए अपने शरीर का इतना ख्याल रखने वाले शख्स की केवल 50 साल की उम्र में ही मौत हो गई। Michael Jackson के मौत के बाद उनके शरीर का पोस्टमार्टम किया गया, जिसके बाद कई सारी हैरान कर देने वाली चीजें सामने आई। डॉक्टरों ने बताया कि जब इनकी मौत हुई तो इनका शरीर एक टूटे हुए पिंजड़े की तरह हो चुका था। उनके शरीर की कई सारी हड्डियां टूटी हुई थी और कुछ हड्डियां गल भी चुकी थी। उनके शरीर पे एक दो नहीं बल्कि हजारों इंजेक्शन लगने के निशान मौजूद थे। छानबीन में पता चला कि इन्होंने कई बार प्लास्टिक सर्जरी करवाई थी, जिस वजह से इन्हें काफी दर्द होता था, इसीलिए उन्हें कई बार हार्ड दवाएं खानी पड़ती थी। ऐसा करते करते दवाओं के ओवरडोज ने उन्हें खोखला कर दिया। यहाँ तक कि Michael Jackson के हेड डॉक्टर ने भी उन्हें नहीं रोका और वो भी उन्हें दवाओं के हैवी डोज देते रहे, जिस वजह से हेड डॉक्टर को कोर्ट ने चार साल की सजा भी दी।